ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी, मैं Sanjeev Narang गुरुजी के परिवार Guruji today blessings में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। चैनल पर नए हैं तो शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने सत्संग गुरुजी के परिवार में अपलोड करवाने के लिए और पूरी दुनिया की संगत के साथ शेयर करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख हमारे व्हाट्सअप नंबर पर ऑडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हमें भेज सकते हैं। आज का सत्संग संगत जी 100% life changing satsang है ये। जितना हो सके शेयर कीजिएगा, क्योंकि जैसे जैसे मैं इस सत्संग को सुनता जा रहा था, गुरुजी को अपने साथ और करीब पा रहा था। डूबते जाएंगे सत्संग के अंदर संगत जी आप। और सत्संग भारत के बहुत खूबसूरत सिटी पुणे से हमारे साथ आंटी जी ने शेयर किया है। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने अपना सत्संग गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरुजी।
जय गुरुजी संगत जी, गुरुजी का अनंतम अनंतम शुक्राना, बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का, हर पल शुक्राना। जय गुरुजी संगत जी, मैं अपना नाम और अपना पहचान गुप्त रखना चाहूँगी, गुप्त ध्यान, गुप्त ज्ञान और गुप्त दान की तरह। जय गुरुजी संगत जी, मैं अपना ये सत्संग सुनाने से पहले गुरुजी के का मंत्र जाप करना चाहूंगी आप लोगों के साथ तीन बार। तो चलिए शुरू करते हैं। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी, आप सभी को जय गुरुजी और गुरुजी को अनंतम अनंतम उनका शुक्राना। और इसी के साथ मैं अपना सत्संग सुनाती हूँ, शुरू करती हूँ। संगत जी, मैं इस सत्संग में मेरी जर्नी गुरुजी के साथ वो उसका मैं वर्णन करूंगी और कैसे हुआ, क्या हुआ, कब हुआ, किस तरीके से मैंने उनको उनके साथ स्पिरिचुअली ग्रो किया और कनेक्ट किया, ये सत्संग उसी के बारे में है। मुझे नहीं पता कि इस सत्संग से किस किसको क्या मैसेज मिलने वाला है, किसको क्या आंसर मिलने वाला है, पर मैं ये श्योर हूँ कि अगर ये सत्संग आज शेयर हो रहा है और मैं आज ये सुना रही हूँ तो ये ज़रूर ज़रूर किसी के लिए कुछ ना कोई मैसेज लेके, आंसर लेके आ रहा है। तो सत्संग शुरू करती हूँ। उससे पहले आप सभी को जय गुरुजी और गुरुजी को अनंतम अनंतम उनका शुक्राना। Thank you thank you thank you Guruji for everything जो भी आपने किया, हर ब्रेथ के लिए, हर श्वास के लिए शुक्राना आपका, हर चीज के लिए शुक्राना आपका। तो आ, संगत जी, ऐसा है कि मैं बचपन से ही बहुत स्पिरिचुअल हूँ, स्पिरिचुअल हूँ, रिलीजियस नहीं बोलूँगी खुद को, स्पिरिचुअल हूँ, क्योंकि मैं मेरे को जि, जिस तरीके से टिबेटन मंक्स लामा उनका लाइफ जैसे अमेजिंग लगता था, इंटरेस्टिंग लगता था, वैसे ही रामकृष्ण परमहंस का लाइफ, ऋषि औरबिंदो का लाइफ, उसी तरीके से रमन्ना महर्षि का लाइफ, या कोई भी स्कूल ऑफ थॉट आप ले लो, चाहे बचपन से, चाहे वो काली माँ की पूजा हो या बजरंग बली की पूजा हो या गणेश पूजा हो या दुर्गा पूजा हो, बंगाली हूँ तो सब सब उत्सव, सब सेलिब्रेशन, सब रिलीजियस सेलिब्रेशंस मुझे अच्छे लगते थे। कोलकाता में तो क्रिसमस में भी इतनी कोलाहल होते हैं, इतना सेलिब्रेशंस होता है कि वो भी अच्छा लगता था। तो मतलब चर्च भी अच्छे लगते थे। इतना ट्रैवल किया मैंने अक्रॉस द ग्लोब, तो कहीं कैथेड्रल देखा तो बहुत सुंदर लगा उनका आर्किटेक्चर, उनके बारे में जानने की इच्छा हुई। तो सारे सारे धर्म, चाहे अमृतसर जाऊं, गोल्डन टेम्पल जाऊं, नानक जी के बारे में पढ़ा, उनके बारे में सुना, उनके बारे में समझने की कोशिश की। खैर क्या ही समझूं, हम तो इंसान हैं, पर बहुत इंटरेस्टिंग लगता था, बहुत पैशनेट हूँ इन सब चीज के बारे में जानने के बारे में, इन इन महापुरुषों के बारे में, इन सिद्ध पुरुषों और माता जियों के बारे में जानने में। तो मैं हमेशा से इसको आ, अपना एक पैशन के तरीके से भी ली हूँ और पढ़ती भी थी और बहुत बुक्स पढ़ती थी, बहुत बुक्स आज भी पढ़ती हूँ। अवेकनिंग के लिए बोलो आप, जानने के लिए, विजडम बढ़ाने के लिए कि क्या था, क्या है, कैसे हुए ये लोग जो भी हुए। और इसका बहुत श्रेय मेरे परवरिश पे भी जाता है। बचपन से दादा दादी, मम्मी पापा को बहुत स्पिरिचुअल देखा। दादाजी रोज गीता पाठ करते थे, दादाजी चंडी पाठ करते थे, सब सुनती थी। तो वो सब कहते हैं ना, बचपन से आप जो भी सुनो, आप चाहे वो करो ना करो, आप अगर सुनो तो वो आपके कहीं ना कहीं एनर्जी बॉडी में, आपके अंदर जहन में वो रहता है और वो आपको बार बार आवाजें भी लगाता है, आपको सद्बुद्धि देता है। और सही राह पे अगर आप कहीं गलत हो रहे हो या कुछ घबराहट हो रही है, स्ट्रगल हो रही है, तो वो भी आपको रास्ता दिखाता है। तो मैं बात करती हूँ, चलिए मैं ग्रेड फोर में थी और ये nineteen eighty three, eighty three, eighty four की बात है। और आ, मैं एक चीज़ जा, जानती हूँ कि बचपन से मैं बहुत इंट्रोवर्ट थी, बहुत चुप रहती थी, क्वाइट रहती थी, ज़्यादा लोग पसंद नहीं थे मुझे, ज़्यादा सोशलाइजिंग पसंद नहीं था, मैं ज़्यादा मिलती भी नहीं थी लोगों से, बात भी नहीं करती थी। हम तीन बहनें थे, मैं बी, बीच में मैं हूँ मिडिल सिस्टर, मिडिल वाली हूँ, बच्ची हूँ। तो जैसा होता है कि बड़े बड़ा बेटे, बड़ी बच्ची तो she was actually बहुत स्ट्रांगली हैंडल होती थी, पेरेंट्स सब सब बहुत ध्यान रखते थे कि क्या कर रही है दीदी।
छोटी जो है वो मेरे से छह साल छोटी थी, तो वो बहुत छोटी थी, तो वो as a kid you know जैसा होता है घरों में, वो तो बच्ची है बच्ची है करके उसका चल जाता था। बट मैं बीच में, तो मुझे बहुत बचपन से ही स्ट्रॉन्ग बना दिया गया था। I was very strong और मैं बहुत अकेलापन भी महसूस करती थी रह रह के, तो मैं अपने अकेलेपन को या मेरे स्ट्रगल से कैसे जूझती थी, चाहे वो छोटी सी स्ट्रगल हो, स्कूल में कुछ बात नहीं समझ आ रही है या मैथ्स में नंबर कम आए हैं तो किससे बात करूं, कुछ नहीं समझ आता था, तो ऋषि औरबिंदो और होली मदर का फोटो लेके बात करती थी, जिनको हम स्वरूप कहते हैं। गुरुजी का जैसे स्वरूप है वैसे स्वरूप से बात करती थी। कभी रामकृष्ण परमहंस के स्वरूप से बात करती थी मम्मी के आसन में, कभी स्वामी विवेकानंद के स्वरूप से बात करती थी। पर स्वरूप से बात करना बहुत बचपन से ही था, वो मेरे को स्ट्रेंथ देता था। मैं जब उनकी आंखों में देख के बात करती थी तो मुझे लगता था कि मुझे कोई सुन रहा है। एंड uh, एक और बात होती है कि जब हम मूर्ति या या स्वरूप से बात करते हैं तो उधर से कोई अब कोई ऑपोजिशन नहीं आता, कोई रोक टोक नहीं आता, वो आपको जज नहीं कर रहे, डांट नहीं रहे, आप जो भी बोल रहे हो वो वो शांति से क्वाइटली उधर से सिर्फ सुन रहे हैं। तो ये आपको एक बहुत motivation देता, आपको स्ट्रांग बनाता, आप सब कुछ बोल लेते हो और कहीं ना कहीं उसी बोलने में, उस रोने में वो विधाता, वो वो परम जो शक्ति है वो आपको कोई ना कोई आंसर भी दे देता है धीरे धीरे। ये होता है, ये मेरे साथ हुआ है, तो इसीलिए मैं ये चीज शेयर कर रही हूँ। हर एक की अपनी अपनी जर्नी है और मैं ये मानती हूँ कि वो जो 1984 से, बचपन से, जब से मैंने ऋषि औरबिंदो के स्वरूप से बात करना शुरू किया, या फिर उसके बाद जो भी मूर्ति मेरे मेरे ऑल्टर स्पेस में, मेरे घर में मेरा मंदिर सबसे बड़ा होता है, तो उसमें सब भगवान की मूर्ति और फोटो होती है। जहां जहां मैं गई हूँ, काली, दुर्गा, कोई भी शक्ति हो या कृष्ण रूप हो, सब रूप, सब भगवान मेरे आसन में मौजूद होते हैं और मैं सबकी पूजा करती हूँ। सब दिन वार देख के पूजा करती थी, जो जिस जिनका टाइम होता था, सरस्वती पूजा के टाइम पे धूमधाम से सरस्वती पूजा, जब लक्ष्मी गणेश की पूजा होती थी लक्ष्मी गणेश की पूजा करती थी। बंगालीज का अलग से लक्ष्मी पूजा होता है दुर्गा पूजा के बाद, वो भी करती थी। भोग लगाना, बनाना, सब कुछ। और मैं हमेशा से स्कूल टीचर थी, स्कूल में पढ़ाती थी। और uh, मेरा जो लाइफ था, 22 साल की उम्र में शादी हो गई, स्ट्रगल बहुत शुरू हुआ तब से, बहुत ज्यादा कुछ पता भी नहीं था, बहुत सिंपल थी, इनोसेंट थी, एक छोटे शहर से मिडिल क्लास फैमिली से आई थी। हाँ, पापा ने एजुकेशन बहुत अच्छा दिया, बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ाया, बहुत अच्छे कॉलेज में पढ़ाया, कैलकाटा यूनिवर्सिटी से मास्टर्स भी की, बहुत अच्छा एजुकेशन रहा, लेकिन बहुत ज्यादा वाइज नहीं थी, दिन दुनिया के बारे में ज्यादा पता नहीं था, घर संसार के बारे में ज्यादा पता नहीं था, तो स्ट्रगल ऑब्वियसली शुरू हुआ, बहुत स्ट्रगल हुआ, बहुत ह्यूमिलिएशन झेलना पड़ता था, बहुत कुछ हुआ लाइफ में, बस चलता रहा लाइफ। फिर बेटी हुई दो हज़ार।
पाँच में। And she was born after lot of बहुत मन्नतों के बाद। और <laughs> सबसे हँसी वाली बात यह है कि हँसी वाली तो क्या मैं बोलूँगी, गुरुजी हर पल थे। मेरी बेटी हुई और उसके लिए मैंने मन्नत मांगी थी शेरशाह वाली पीर से, जो फिरोजपुर एक बॉर्डर टाउन है पंजाब में, वहाँ पे। और हमेशा नानक जी से जुड़ी रहती थी। हालाँकि मैं बंगाली हूँ, जैसे मैंने कहा कि मुझे कभी कोई रिलीजन से मैं स्टॉप नहीं हुई हूँ। जब जो फॉर्म में वो मेरे पास आए हैं, मैं उनके साथ वैसे ही कनेक्ट हुई हूँ। बेटी मेरी शेरशाह वाली पीर के थ्रू हुई है, उनसे मन्नत की थी। उस मेरा मानना है कि वो भी गुरुजी ही थे जो लेके आए थे बेटी को। बहुत स्ट्रांग है बेटी मेरी, बहुत बहुत मतलब मेरे से भी ज्यादा स्ट्रांग, बहुत पॉजिटिव, बहुत ओपन ओपन है, बहुत like very liberal thoughts and all, बहुत इंडिपेंडेंट। गुरुजी की महिमा है थ्रू आउट। तो ये स्ट्रगल चलता रहा लाइफ में। एंड ऐसा हुआ कि uh, 2010 में बहुत बढ़ गया स्ट्रगल मेरे लाइफ में। बेटी भी तब she was in grade six और सेवन समथिंग लाइक that. तो समझ नहीं आ रहा था क्या करूँ लाइफ के साथ, बहुत अकेली हो गई थी। जो मेरे पार्टनर थे या मेरी बेटे के जो फादर थे या उनकी फैमिली थी, वो मेरे साथ नहीं रहते थे। वो लोग मतलब वो मैं भी मैं कहूँगी मैं कर्म काट रही थी, मैं ज्यादा बोलना नहीं चाहती हूँ। मैं यही मानती हूँ कि वो मेरे कर्म थे, उनके कर्म थे, कोई हमने पाथ क्रॉस किया। 22 साल मुझे अपने कर्म काटने थे, गुरुजी मेरे कर्म कटवा रहे थे और मैं वही कर रही थी। तो मैंने कर्म काटे, बहुत दुख देखे, स्ट्रगल किए, पर हर बार स्ट्रगल से किसी न किसी रूप में गुरुजी आके मदद करके निकाल ही लेते थे। वो मैं आज समझती हूँ, तब भी समझती थी, तब मैं समझती थी अच्छा मेरी काली माँ ने मुझे निकाल लिया, अच्छा मेरे ऋषि अरविंद ने मुझे निकाल लिया, अच्छा मेरे शिव ने मेरे मुझे निकाल दिया, अच्छा मेरे बजरंग बली ने मेरी बात सुन ली। तो कुछ ना कुछ रूप में मैं वो समझ लेती थी कि ब्रह्मांड ने मेरी सुनी और मैं निकल गई। पर अनंतम शुक्राना गुरुजी, हर पल हर पल आप थे, हर पल आप थे, हर श्वास में आप थे और किसी न किसी रूप में आके आप मुझे संवार लेते थे, मुझे संभाल लेते थे। और ऐसा चलता रहा। 2010 से स्ट्रगल बहुत बढ़ी। तो जब 2017 में डैड भी गुजर गए कैंसर में, मॉनिटरीली भी मैं बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं थी, आर्थिक तरीके से बहुत स्टेबल नहीं थी, स्कूल में ही जॉब करती थी तो इतनी भी तनख्वाह नहीं थी, पर हाँ चला लेती थी अपना। एंड उसके फादर उसका देखते थे, हमें भी थोड़ा मोड़ा सपोर्ट कर देते थे, तो हो जाता था। एंड uh, फिर मुझे मेरी बेटी ने 2018 में बोला कि मॉम, 2020 में मेरी बेटी ने बोला कि मम्मा बहुत हुआ, ट्वेंटी ट्वेंटी वन ईयर्स आपने निकाल लिए मेरी वजह से, अब मैं बड़ी हो रही हूँ, दो साल में मैं बाहर चली जाऊँगी। She was very determined. और हम बहुत मिडिल क्लास फैमिली से हैं, मैं स्कूल टीचर थी और उसके फादर भी कुछ बहुत बड़े कुछ नहीं थे उस टाइम पे पोस्ट पे कि बच्चे को बाहर पढ़ा सके। And she was very determined कि मुझे बाहर पढ़ने जाना है। और as luck would have it, class मैं मुझे जॉब मिली जब वो क्लास सेवेंथ में थी, तो मुझे जॉब मिली एक इंटरनेशनल बोर्ड के स्कूल में। और मैं क्योंकि वहां पे स्टाफ थी तो मेरी बेटी का ट्यूशन फ़ीस सब कुछ माफ़ हो गया था और it was an expensive school but my daughter by Guruji's blessings, she, she could easily complete her 8th, 9th, 10th from that school. And 11th, 12th के टाइम पे मैं निकल चुकी थी उस स्कूल से, मैं स्टाफ नहीं थी। बट उसके फादर का उस वक्त इतना अच्छा बिजनेस एंड जॉब था कि he could afford to let her continue in that school. Guruji की महिमा है। Uh, मेरे को मेरी बेटी ने बोला, मैं एक्चुअली uh, टेंथ में जब वो आई, मैं उससे पहले ही मेरे दोस्त ने मुझे बोला कि स्कूल की नौकरी से कुछ नहीं होने वाला है, तुझे कुछ अच्छा और बड़ा करना चाहिए, अपने आप को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट कर। मैं कहूँगी गुरुजी ही थे उस दोस्त के रूप में, और हर पल हर पल मेरे छह या सात साल की उम्र से गुरुजी मेरे साथ है। हर पल किसी न किसी रूप में आके उन्होंने मुझे सहारा दिया है, मुझे ब्लेसिंग दी है, मुझे रास्ता दिखाया और मेरा हाथ पकड़ा है। और ये इस दोस्त ने मुझे एक आयरिश इंस्टीट्यूशन में काम दिया, मेरी सैलरी अच्छी हुई। दो साल मैंने वहाँ पे काम किया। करते करते मुझे, मैं जहाँ अभी करंट स्विट्जरलैंड के जिस इंस्टीट्यूशन में हूँ, स्विस इंस्टीट्यूशन, उन्होंने मुझे वहाँ से लिया, अब्जॉर्ब किया। बहुत अच्छी सैलरी पे, बहुत अच्छे बोनस पैकेज पे मैं अब साल में दो या तीन बार यूरोप टूर करती हूँ। ये सब तो उन, मैंने कहा उनकी, उनके मर्जी के बगैर तो पत्ता नहीं हिल सकता। उन्होंने ये सब देख रखा होगा। जब मैं रोती थी बाईस साल की उम्र में, तब वो सोच रहे होंगे कि रुक जा तू, चालीस साल क्या होते होते तेरी मैं, तेरे लिए मैं सुनहरा भविष्य लिख रहा हूँ, पर अभी ये तेरे को कर्म काटना है। तो जो वो करते हैं अपने टाइम से करते हैं, वो महाशिव हैं, वो परमपिता हैं, उनको पता है हमारे लिए क्या अच्छा है और किस वक्त वो अच्छा होगा। तो हम जब वो अस्थिर हो जाते हैं ना, रेस्टलेस हो जाते हैं कि गुरुजी कुछ कर ही नहीं रहे, वैसा नहीं है। गुरुजी करते हैं और हमें अपने वक्त पे ही वो मिलेगा और अपनी किस्मत से ज्यादा देंगे वो, जो हम सोच भी नहीं सकते उससे ज्यादा वो देते हैं, पर सही वक्त पे देते हैं। इसीलिए उनका अनंतम अनंतम हर पल शुक्राना, हर श्वास के लिए शुक्राना। और जो भी होता है हमारी जिंदगी में, हम वो कर्म को काटते हैं। और वो मैं यही कहूँगी कि क्योंकि गुरुजी हमारे साथ है तो वो कर्म भी वो इस तरीके से कटवाते हैं कि हम काट सकते हैं, हम उसको सहन कर सकते हैं और अच्छे भविष्य की तरफ बढ़ सकते हैं, सुनहरे भविष्य की तरफ भी वो साथ के साथ प्रिपेयर करा देते हैं। तो ऐसा हुआ कि मैं स्विस इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन की। मेरी बेटी इलेवेंथ ट्वेल्थ में बहुत अच्छे रिजल्ट की। जब वो कर रही थी इलेवेंथ और ट्वेल्थ, उसी टाइम पे उसने मेरी बेटी के थ्रू से गुरुजी ने मुझे मुझे आके बोला कि अब टाइम आ गया है, तुम डिवोर्स लो। मेरी बेटी ही मेरे पीछे पड़ी, उसने मुझे और उसके पापा को बोला कि आप लोग डिवोर्स लो, अलग हो जाओ, दोनों अलग अलग हो, काफी साल से अलग हो, कोई मतलब नहीं बनता है कि आप लोग लीगली बाइंडेड रहो। आप लोग अलग हो जाओ, मैं यही चाहती हूँ कि आप दोनों सुखी रहो अपने अपने इंडिविजुअल ज़िंदगी में और मैं दोनों के लिए हूँ। और मुझे हैप्पी पेरेंट्स चाहिए, मुझे मुझे अनहैप्पी पेरेंट्स नहीं चाहिए। तो इतना, इतनी बड़ी बात, इतनी मेच्योरिटी, इतना इंडिपेंडेंट ख्याल एक सत्रह साल की या सोलह साल के बच्चे में मैं एक्सपेक्ट नहीं कर सकती हूँ। ये गुरुजी नहीं तो कौन थे? ये गुरुजी ही थे जिसने मेरी बेटी में इतनी समझदारी दी, इतनी इतनी सोच दी, इतना विजडम दिया, इतना इंटेलेक्ट दिया, इतना दूरदर्शिता दिया कि उसने ये आके अपने माँ बाप से बोला। मुझे नहीं मुझे नहीं लगता है कि लाखों करोड़ों में भी कोई बच्चा ऐसा बोल सकता है या बोलता भी होगा। मेरी, मेरे एक्सपीरियंस में तो मैंने किसी को नहीं सुना, जिसने भी सुना वो हतवाक रह गया कि ऐसा हो ही नहीं सकता, मतलब how come this child is like this. तो मैं यही मानती हूँ कि गुरुजी डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में मेरे लाइफ में आए और उन्होंने मुझे स्ट्रेंथ दिया, रास्ता दिखाया, गाइडेंस दी और blessings दिया। और जैसा जैसा मुझे गाइडेंस मिलता गया, मैं उसको ब्रह्मांड का गाइडेंस या मेरे ठाकुर जी का गाइडेंस या मेरे कृष्ण का गाइडेंस या मेरे शिव जी का गाइडेंस मान के मैं एक्सेप्ट करके मान के चलती गई उसी रास्ते पे। और गुरुजी मुझे टेस्ट कर रहे थे, प्रिपेयर कर रहे थे अपने तक लाने के लिए। उन्होंने मुझे 1984 से प्रिपेयर करना शुरू किया different forms, thoughts, spiritual connect के थ्रू से। उनको पता था कि ये इस इस बच्ची को मुझे इस तरीके से प्रिपेयर करके अपने पास लाना है और मुझे पता है कि मैं जब इसको लेके आऊँगा मेरे पास तब इसके मन में कोई डाउट नहीं रहेगा, वो पूरे पूरे फुल समर्पण के साथ मेरे पास आएगी। और वही हुआ है। तो जब आ, आ, मैं वापस आती हूँ अपने सत्संग पे कि जब मेरी बेटी बाहर जाने लगी इलेवन ट्वेल्थ में, जब उसने हम लोगों को बोला कि डिवोर्स के लिए, तो हमने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, उसमें भी बहुत बहुत परेशानी आई, उनके फादर देना नहीं चाह रहे थे divorce, but any which ways जैसे गुरुजी करते हैं, लॉयर भी अच्छा दिला दिया जो हम दोनों को अच्छे से समझाया, दोस्त ऐसे मिले जिन्होंने बहुत सपोर्ट किया, my mom supported me very well. तो सब तरीके से सब जगह से ऐसे सपोर्ट सिस्टम गुरुजी ने बना दिया फोर्ट की तरह कि वो ऑटोमेटिक हो गया, अपने आप हो गया वो। और वो जैसे हुआ guruji in the mean time मुझे फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट कर दिया था कि मुझे, मैंने यही शर्त रखा था कि मुझे कुछ नहीं चाहिए इस शादी से, मुझे कोई एलिमनी नहीं चाहिए, क्योंकि मैं जानती हूँ कि जहाँ से आपको प्यार, अपनापन या कोई रिलेशन ही नहीं मिला, जहाँ पे इमोशंस ही नहीं इन्वेस्ट हुए, वहाँ पे मैं पैसे, उनके पैसे या पैसे लेके मैं क्या करूँगी, वो मटेरियल लेके मैं क्या करूँगी। तो उस वक्त तो गुरुजी नहीं बोलती थी, मैं बोलती थी अगर ब्रह्मांड को मुझे देना होगा तो वो सही रास्ते से मुझे इतना काबिल बना देगा और दे भी देगा, जो लाया है इस संसार में उसी का काम है मुझे देखना। तब मैं साईं बाबा को भी बहुत मानती थी, तो मैंने कहा कि साईं बाबा देख लेंगे, बाबा देख लेंगे, माँ काली देख लेंगी, उनके, उनकी बच्ची हूं मैं, वो लाए हैं, उन्होंने ये जिंदगी दी है तो उनका काम है देखना, मैं क्यों सोचूं।
मैंने कोई एलिमनी नहीं लिया। लोगों ने मुझे बहुत डांटा कि ये बेवकूफ़ी है, पर मैंने एक ही शर्त रखी कि मेरी बेटी, हमारी बेटी को कोई तकलीफ कभी नहीं होना चाहिए मॉनिटरीली, वो सब देखेंगे और वही हुआ। तो ट्वेल्थ में बेटी बहुत अच्छा रिजल्ट की कैम्ब्रिज बोर्ड से। मैं कह रही हूँ ना, ये सब सपने की तरह लगता है जब मैं पीछे मुड़ के देखती हूँ। हम बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से, एक छोटे टाउन से बिलोंग करते थे। वहां से मैं सोच ही नहीं सकती थी कि मेरी बेटी को मैं एक दिन एक कैम्ब्रिज बोर्ड में पढ़ाऊंगी और वहां से वो इतने ए स्टार रिजल्ट करके निकलेगी। She did extremely well and University of Manchester में उसको जगह मिल गया। She got admission and वो उसकी ड्रीम पूरी हुई। वो चली गई यूके में पढ़ने के लिए एंड उसके फादर ने सपोर्ट किया, उसको भी काफी स्कॉलरशिप वगैरह मिले एंड वो जैसे भी हो गुरुजी ने ये देख लिया कि वो उसका, उस बच्चे का ड्रीम पूरा हो। वो हुआ मेरा, मैं सेपरेट होके मैं इंडिविजुअल एंटिटी के साथ जीना शुरू की, मेरा अपना फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के साथ। अभी 2000, अब मैं आती हूँ गुरुजी से कनेक्ट की बात। तो ये थी मेरी पूरी स्ट्रगल एंड जर्नी जिसमें मैं कह रही हूँ कि अलग अलग रूप में गुरुजी आते रहे, मुझे संभालते रहे, समझाते रहे, कभी दोस्त के रूप में, कभी भाई के रूप में, कभी बहन के रूप में, कभी रिश्तेदार के रूप में, कभी बॉस के रूप में, कभी कोई स्पिरिचुअल गुरु के रूप में, कभी भगवान के रूप में, कभी माँ बाप के रूप में, पर आते रहे वो और संभालते रहे। मैं ऐसे ही कभी मंक्स के साथ कभी मोनेस्ट्री चली जाती थी, कभी ब्रह्म कुमारीज में टाइम स्पेंड करके आती थी, कभी रामकृष्ण मिशन चली गई, कुछ ना कुछ मैं करती थी, कभी पौंडीचेरी चली गई। बट ये रहता था मेरा कि स्पिरिचुअल एक कनेक्ट, एक पुल मेरा हमेशा था। मैंने डिफरेंट फॉर्म ऑफ हीलिंग सीखे जब मेरे पास और कुछ नहीं था, समझ समझ नहीं आ रहा था जिंदगी को आगे कैसे बढ़ाऊं, क्या करूं, मेरे लिए कुछ था ही नहीं लुक फॉरवर्ड टू करने के लिए 2010 में। तब मेरी ये दोस्त, friend, philosopher, guide, I would say she is a very close friend and also my colleague, उन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस किया डिफरेंट फॉर्म ऑफ हीलिंग्स के साथ, लोगों को हेल्प करती थी, हील करती थी, खुद भी बहुत सारी चीजें सीखी हीलिंग के दौरान। अच्छा लगता था, ग्रिप आता था, घंटों मेडिटेशन करती थी, चैंटिंग्स करती थी। और बचपन से क्योंकि एक ऐसे स्कूल में पढ़ी हूँ संगत जी मैं, जहाँ पे संस्कृत के सारे मंत्र और चैंटिंग सिखाए गए थे, तो चाहे वो महामृत्युंजय मंत्र हो, चाहे बीज मंत्र हो काली माँ का, चाहे वो अखंड मंडलाकारम हो या सरस्वती वंदना हो, जो भी हो, संस्कृत में सारे सारे वंदना, सारे प्रेयर सॉन्ग्स आते थे। और क्योंकि स्कूल में टीचर थी तो ये कल्चर भी था, तो जब भी प्रेयर्स, चैंटिंग्स, हिम्स करती थी तो एक अंदर से शांति, एक बहुत सुकून महसूस होता था और यही मेरे लाइफ का पार्ट बन गया था। स्वरूप, भगवान के स्वरूप, मूर्तियों से बात करना, उनकी पूजा करना, उनका आवभगत करना, उनकी सेवा करना, उनके बारे में पढ़ना, तरह तरह के मठ, मिशन, स्कूल्स में जाना, उनकी वो लोग अगर वो हैं तो वो कैसे बने, उस चीज को समझना और उन महापुरुषों के, सिद्ध पुरुषों और माताओं के बारे में जानना, समझना, यही मेरे लाइफ का पैशन और मकसद बन गया था, along with my job and daughter.
तो इसी में पूरी पूरी तरीके से मैं I would say devote कर दिया था मैंने खुद को। और शायद ये गुरुजी का ही तरीका था, वो मेरे को पॉलिश कर रहे थे, वो मेरे को तैयार कर रहे थे। कहते हैं ना, सोल्जर को तैयार किया जाता है तरह तरह के टफ एक्सरसाइजेस देके, तो वैसे ही वो मेरे को टफ एक्सरसाइज देके 22 साल से तैयार कर रहे थे कि तेरे को जब मैं ब्लेस करके अपने पास लेके आऊंगा अपने साथ, तब तू कोई क्वेश्चन नहीं करेगी और तब तू इतनी क्लैरिटी के साथ मेरे पास आएगी कि तुझे समझ में आएगा कि तू तुझे क्या मिला है, तुझे क्या मिला है जिंदगी में, वो तुझे तब समझ आ जाएगा। तो मैं हमेशा से, जैसे मैंने कहा कि वो हमेशा आए गुरुजी, आज मैं समझती हूँ कि हर रूप में आए और संभाला उन्होंने मुझे। ऐसे ही उनके बारे में मैं सुन रही थी, सुनती थी, पढ़ती थी, उनके व्हाट्सएप में स्टेटस देखती थी मेरे दोस्तों के थ्रू से, पर मैं जानती नहीं थी कौन थे गुरुजी। गुरुजी क्षमा करना, अज्ञानी थी तब मैं आपके बारे में जानती नहीं थी। पर मेरा एक चीज था कि मैं ऐसे घर से हूँ, ऐसे ऐसी मेरी परवरिश है कि कभी किसी सिद्ध पुरुष या उनके बारे में चर्चा करना या उनके बारे में भला बुरा बोलना, ये कभी घर में नहीं सिखाया गया। हमेशा यही सिखाया गया कि अगर वो वहां है, वो परम ज्ञानी है तो किसी वजह से है, तो भला भी ना बोलो, अगर बुरा बुरा ना बोलो, अगर भला नहीं बोल सकते हो तो कुछ मत बोलो। तो मैं उनको देखती थी, पर अट्रैक्ट तो होती थी, उनका जानना था मुझे, मुझे तो बुक्स पढ़ने का शौक है, मुझे तो सब कुछ बुक्स के थ्रू से पता करने का शौक है, तो मैं उनके बारे में पढ़ना चाहती थी, पर कुछ मटेरियल मिलता नहीं था। और उनके जो शिष्य, उनके जो संगत से के थ्रू से मैं उनको जानी, वो दोनों संगत मुझे एक एक थी जो बहुत दूसरों को हर्ट कर चुकी थी, करती थी, और एक थी जो बहुत अट्रैक्शन सीकर थी। तो मुझे लगता था कि ये कैसे भक्त हैं, ये कुछ इनका क्यों नहीं हुआ, इनको इनमें कोई विजडम क्यों नहीं आया, इनमें कोई एनलाइटनमेंट क्यों नहीं है। तो मैं गुरुजी आपसे क्षमा चाहती हूँ कि मैंने ऐसा सोचा उनके बारे में, उन लोगों के बारे में, बट उसका भी जवाब मुझे गुरुजी ने दिया कि जैसे शिव का बारात है, शिव जी के बारात में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता, कोई भेदभाव नहीं होता, हर कोई आमंत्रित होता है और हर कोई के साथ बहुत प्रेम पूर्वक बर्ताव किया जाता है, बहुत आवभगत किया जाता है, सबको सेम तरीके से ट्रीट किया जाता है, चाहे वो डोम हो, चाहे वो चमार हो, चाहे वो राजा हो, रंक हो, डकैत हो, लुटेरा हो, ज्ञानी हो, अज्ञानी हो, शिव के बारात में सब सेम होते हैं, सब समान। तो वैसे ही गुरुजी ने उत्तर दिया कि मेरे भी सारे भगत, मेरे सारे संगत समान, मेरे सारे बच्चे समान, सारे पांचों उंगलियां अलग अलग होती है, एक जैसी नहीं होती, पर मेरे इसमें मैं किसी में भेदभाव नहीं करता, चाहे वो जो भी है। और वो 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 हर दिन कर्म कर रहे हैं, वो कर्म ही तो कटवा रहा हूं मैं। उन्होंने कभी कुछ तो अच्छा करा होगा जिस वजह से मैंने उनको अपने शरण में लिया है कि उनके कर्म काट सकूं।
तो ये आंसर भी जब मिला मुझे, उसके बाद मैं गुरुजी के बारे में थोड़ा मोड़ा इधर से देख रही थी, इधर उधर से यूट्यूब से कोशिश कर रही थी, पर मेरा जैसे अपना दिनचर्या चल रहा था, मैं जैसे अलग अलग शिवलिंग में जाती थी, अलग अलग माताओं के दर्शन करती थी, जैसे मूर्ति पूजन करती हूँ करती थी। गुरु मेरे एज सच कोई नहीं थे, पर मैं नीम करोली बाबा को भी मानने लगी थी और शाह साईं बाबा को मानती थी, लोकनाथ बाबा को मानती थी, इन लोगों को, इन लोगों के अवतार रूप को मानती थी, सारे भगवान की पूजा करती थी, तो वो सब मेरा चल रहा था। नानक जी को मानती थी, मानती हूँ, एक ओंकार भी चलता है मेरे घर में, तो वो भी करती थी, वो भी बोलती थी, और ये सब तरह तरह के मेडिटेशन प्रैक्टिसेस भी करती थी, सब कुछ करती थी, कुछ मैंने छोड़ा नहीं था और सब चल रहा था। तभी ऐसा हुआ कि 2022 के दिसंबर में मुझे उन्हीं मेरे फ्रेंड फिलोसोफर गाइड जिनकी मैंने बात की, उनकी मम्मी ने, जो कि बहुत ही पायस लेडी हैं, बहुत सेक्रेट, बहुत हम्बल लेडी हैं, बहुत जेनरस हैं, बहुत मदरली हैं, वार्म है, उनके साथ मेरा बहुत क्लोज कनेक्ट है, बहुत प्यार करती हैं वो मेरे से, और मैं उनका बहुत आदर सम्मान करती हूँ, मेरी माँ जैसी हैं। तो उनके साथ, उनके थ्रू से गुरुजी आए, और जब उनके थ्रू से गुरुजी आए, गुरुजी को पता था कि जब तू इसके मुंह से सुनेगी तो तू कभी कोई क्वेश्चन नहीं करेगी, कोई डाउट ही नहीं रहेगा। तो उन्होंने मुझे प्रिपेयर किया थ्रू आउट, और ये आंटी से भी मैंने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ सीखा है, बहुत हीलिंग टेक्निक सीखे हैं, बहुत मेडिटेशन टेक्निक सीखे हैं। तो ये स्पिरिचुअल पाथ में भी ये मेरे को लाने में, मेरी स्पिरिचुअल जर्नी में इनका बहुत बड़ा हाथ है इन आंटी का। तो उन्होंने और मेरी दोस्त जो रूपा आंटी हैं, वो दोनों ने मुझे गुरुजी से इंट्रोड्यूस किया और उनके बारे में बताया। मैंने 2022 दिसंबर से मैं उनका सत्संग ज्वाइन करना शुरू की, जाना शुरू की, सुनना शुरू की उनके। फिर मैं बड़े मंदिर भी हो आई, होली के तुरंत बाद ही मैं दिल्ली काम से गई थी। ऐसा हुआ, ऐसा संयोग हुआ, कहते हैं ना कि अगर गुरुजी की ब्लेसिंग है और वो अगर उन्होंने हुक्म दिया है कि बड़े मंदिर आना है तो आप जैसे भी हो जाओगे, तो वही हुआ। मैं गई, उनकी ब्लेसिंग भी लेके आई, उन्होंने बहुत बहुत ब्लेस किया। उससे पहले उन्होंने मुझे सपने में भी अपने दिव्य दर्शन दिए दो तीन बारी, बहुत अलग अलग तरीके से। उनकी खुशबू भी आई मुझे काफी बारी, दो तीन बारी उनका सुगंध, गुरुजी का स्वरूप भी मिला मुझे, दो तीन जगह से मिला, ब्लेस्ड स्वरूप मिला। मैं इतनी खुश हुई और सब अपने आप ऑटोमेटिकली हो रहा था। और फिर भी मेरे मन में एक था कि मुझे पढ़ना है गुरुजी के बारे में, और गुरुजी को पता है कि ये मेरी एक बेटी है जिसको तो सब कुछ बुक के थ्रू से चाहिए। तो ऐसा हुआ संगत जी, आप बिलीव नहीं करोगे, मैं विशाखापत्तनम गई थी किसी काम से जून में या अप्रैल में, सॉरी, तो अप्रैल 2023 की बात कर रही हूँ मैं। तब ऑलरेडी गुरुजी के बारे में जान रही हूँ, उनके सत्संग अटेंड कर रही हूँ, सुन रही हूँ, सब कुछ चल रहा है। तो आ, मैं मैं मनी मन सोच रही थी मुझे पढ़ना है गुरुजी के बारे में, और ऐसा हुआ मैं विशाखापत्तनम में टूर से गई, गेट के पास फ्लाइट का वेट कर रही हूँ, फ्लाइट डिले हो गया, तो मैं गेट के पास ही बैठी हूँ, एक छोटी सी कियोस्क थी, वो बुक स्टॉल होती है एयरपोर्ट में वैसा। तो मुझे लगा मैं कुछ उठ के खा के आती हूँ, बहुत भूख लगी थी, तो मैंने सोचा एक नट्स का बॉक्स लेके आऊंगी। तो मैं अंदर गई कि वो बहुत छोटा था शॉप, तो मैंने वो जो ओनर थे उनको मैंने बोला कि भैया क्या है, इतना छोटा शॉप है आपका, इतनी बुक्स, इतनी चीजें भरी हुई है, हिलने तक को जगह नहीं है, कैसे क्या लूं। मैंने ये बोला और वो भैया ना हंसते हुए बोलते अच्छा ठीक है मैं शॉप से बाहर निकल जाता हूँ, आप देख लो। वो जैसे ही हटे संगत जी, आप बिलीव नहीं करोगे, वहां पे गुरु जी का एक बुक, छबिलेंद्र कौल अंकल द्वारा लिखी हुई एक बुक, इतना सुंदर, इतने प्यारे लग रहे हैं गुरुजी उसमें, हंसते हुए उनका एक फेस का उनका स्वरूप का फोटो, उनका स्वरूप बुक में, और एज if वो कह रहे हैं बेटा ले, तुझे तेरे लिए मैं हूं यहाँ पे बैठा हुआ, ले जा अब ये बुक ले और पढ़। तो मैं ना भूल गई, मुझे भूख लगी है कि क्या है। मैंने बोला ये बुक, कहते हैं आपको चाहिए, मैंने कहा हाँ। मैंने लिया, मैंने कहा और कॉपीज है क्योंकि मुझे तो अपने आंटी को देना है जिन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस किया, मुझे अपने आंटी की बेटी को देना है, रूपा आंटी को, कि आप लोग भी पढ़ो। पर वो कहते हैं ना जिसके लिए गुरुजी ने जो सोच रखा है, तो वो उसने कहा बस ये एक ही पीस है और ये एक ही है, आपको चाहिए तो आप ले लो। मैंने ले लिया वो, और मैंने फोटो खींच के तुरंत आंटी को और उनकी बेटी को भेजा। तो वो लोग हंस रहे, कहते देख हमें तो बुक्स की जरूरत नहीं, हम तो पढ़ने वालों में से है नहीं, हमें तो रीडिंग की इतनी शौक नहीं है। तो गुरुजी ने तुझे, तूने जो मांगा वो उस तरीके से तेरे पास आया। और उस बुक में गुरुजी के बर्थ से लेके सब कुछ मेंशन है। It's very beautifully written book and layman's language में है, बहुत सिंपल लैंग्वेज में है, कोई भी समझ जाएगा। बहुत अच्छा बुक है। शायद वो उसी तरीके से गुरुजी को आना था मेरे पास। तो मैंने पढ़ा और उसके बाद मैं जुड़ती चली गई, जुड़ती चली गई। अभी अपने जॉब में सेटल्ड हूँ, बेटी अपना पढ़ाई कर रही है यूके में, एंड uh, अभी मेरा uh, मेरे मंदिर में, मेरे घर में uh, गुरुजी का ही स्वरूप है। और अब मुझे वो अट्रैक्शन जो होता था, मुझे मूर्ति पूजन करनी है या बैठना है या किसी और मूर्ति या भगवान जी के स्वरूप के सामने बैठना है या उनका पूजा अर्चना या सेलिब्रेशंस करना है, वो बहुत हद तक अब चला गया, क्योंकि हर मूर्ति में, हर पूजन में मैं गुरुजी को देखती हूँ। जब मैं तारापीठ, जब मैं आद्यापीठ गई या दक्षिणेश्वर काली का दर्शन करने गई, वहां भी मुझे गुरुजी दिखे। माँ दुर्गा का दर्शन करने गई, वहां भी गुरुजी दिखे। तो मैं बजरंग बली की पूजा करती हूँ, जब मैं उनकी मूर्ति की तरफ देख रही हूँ तो भी गुरुजी दिख रहे हैं। मुझे सपने में, दिव्य दर्शन में गुरुजी ने बोला कि मैं और नीम करोली हम तो एक ही हैं, हम अलग थोड़ी ना है। तो मैं जो भी कर रही हूँ, जहां भी देख रही हूँ, मुझे गुरुजी दिखते हैं। हर चीज में, हर कण कण में, हर जीव में, हर इंसान में, हर लिविंग बीइंग्स में मुझे गुरुजी दिखते हैं। मेरे हर श्वास में गुरुजी दिखते हैं। वो मेरे हर पल, हर चीज में मौजूद है। मैं खाना खाती हूँ, मैं बोलती हूँ गुरुजी आप भी बैठो खाओ।
मुझे वो, मैं उनको फील करती हूँ, सेंस करती हूँ, हर वक्त वो मेरे साथ है। तो मैं मैं मेरे वो जो अट्रैक्शन थी या वो जो उस वक्त की जरूरत थी मुझे कि मुझे मूर्ति पूजन करनी है या बैठना है एक मूर्ति के सामने, देखना है, उसको सेंस करना है, बात करना, वो वो सब कुछ गुरुजी से फुलफिल हो जाता है मेरा। तो अब मेरे ऑल्टर स्पेस में हाँ बजरंग बली की मूर्ति है, विष्णु की मूर्ति है, लक्ष्मी जी की मूर्ति है, गण, गणपति जी की मूर्ति है, शिवलिंग है, नानक जी का एक ओंकार है एंड uh, गुरुजी हैं। तो ये है, लेकिन गुरुजी ही हमेशा आते हैं हर चीज में। तो मैं यही कहना चाहती हूँ संगत जी, गुरुजी हर पल हमारे साथ है, हर रूप में है। वो कभी माँ बाप के रूप में है, कभी दादा दादी के रूप में है, कभी बॉस, कभी फ्रेंड, कभी पार्टनर, कभी बच्चे, किसी ना किसी रूप में वो है ही है हमारे साथ। तो हमें किसी और की क्या जरूरत, हमें किसी और की क्या जरूरत। वो वो परम पिता, वो महाशिव, वो वो एनर्जी फॉर्म हमेशा हमारे साथ है। तो हमें शुक्राना करना चाहिए हर पल हर श्वास का कि गुरुजी हैं, और हर पल हर श्वास में उनका सिमरन करते रहना चाहिए। वो है हमारे साथ, एकदम बिल्कुल हमारे साथ अंग संग है। वो हमेशा अपनी blessings बनाए रखे हैं और वो हैं, और मैं उनको सेंस करती हूँ, हर चीज में वो है। और इसीलिए जब भी कुछ करती हूँ तो एक बार सोच लेती हूँ गुरुजी से कि पूछ लेती हूँ ये सही है गुरुजी, ये गलत है। बहुत कर्म शायद उस वजह से चंगे हो जाते हैं, सही हो जाते हैं, सही रास्ते पे चल लेते हैं हम लोग, क्योंकि उनका गाइडेंस हमेशा। अगर आप सुबह ही उठ के गुरुजी को बोल दो आज का दिन आपके सहारे, हर वक्त गाइड करना, आप हर वक्त रास्ता दिखाना, गलत होती हूँ तो रोक देना, सही होती हूँ तो आगे बढ़ते रहने के लिए प्रेरणा देना। तो ये प्रेरणा के स्रोत भी तो वही है, ये जीवन को जीने का जो प्रेरणा का स्रोत भी वही है। उनके हुक्म के बिना, उनके मर्जी के बिना तो एक पत्ता नहीं हिल सकता। तो हम तो निमित्त मात्र हैं, हम तो हाड़ मांस के इंसान हैं, तो ये ये संभव ही नहीं हो सकता उनके बगैर। और सन चौरासी से आज तक गुरुजी ने सिर्फ मेरे को सिर्फ अपने लिए तैयार किया, और जिस वक्त वो आके मेरे सामने खड़े हुए और मुझे वो अपने पास, अपने साथ, अपने blessings में लिया, उस वक्त मैं बिल्कुल क्लियर और तैयार थी। तो उन्होंने, उनको पता था कि ये अभी 440 वोल्ट की एनर्जी के लिए तैयार नहीं है, इसको धीरे धीरे तैयार करना पड़ेगा कि वो इतना एनर्जी ले सके। हम ह्यूमंस हैं, हम हर तरह का लाइफ में हर तरह की गलतियां भी कर रहे हैं, अच्छा कर्म भी कर रहे हैं, तो हमारा जो बॉडी है वो हर तरह का एनर्जी अब्जॉर्ब कर रहा है। तो हम सिद्ध या महा तो है नहीं, महान नहीं है, हम नॉर्मल लाइफ लिव कर रहे हैं। और उसी नॉर्मल लाइफ में कुछ कुछ हम लोग हैं जो चोजन वन है, जो हम थोड़ा सा अपने आप को स्पिरिचुअली भी अवेकन करने की कोशिश करते, उस ब्रह्मांड के साथ, उस एनर्जी के साथ, उस परम पिता के साथ जोड़ने की कोशिश करते उनके आशीर्वाद की वजह से, कि कुछ अच्छे चंगे कर्म की वजह से हम जोड़ने की कोशिश करते हैं। वो हमको स्ट्रगल भी ज्यादा देते हैं, हमको रगड़ते मांझते भी बहुत अच्छे तरीके से तैयार करते। वो कहते हैं ना कि गुरु जी की तुझे मैं नींबू की तरह निचोड़ता हूँ, वो हमें नींबू की तरह निचोड़ते हैं, हमारे हमारे को टेस्ट करते हैं। तो वो प्रिपेयर कर रहे थे। वो धीरे धीरे पहले 40 वोल्ट का करंट दिया जो कि एनर्जी फॉर्म थी ऋषि औरबिंदो का, बहुत माइल्ड एनर्जी फॉर्म। फिर धीरे धीरे करते करते डिफरेंट हीलिंग फॉर्म्स, फिर शक्ति उपासना, फिर शक्ति के रूप में, माँ काली के रूप में, सब रूप में उन्होंने दर्शन दिए, सब रूप में वो मेरे पास रहे, हर पल हर वक्त रहे। धीरे धीरे 440 वोल्ट का एनर्जी अपना लाने से पहले उन्होंने मुझे हर फॉर्म में, हर रूप में प्रिपेयर किया। हम इंसान हैं, हम ह्यूमंस हैं, उनकी शक्ति लेने की, उसको समझने की, उन, उसको अब्सॉर्ब करने की क्षमता हम में इतनी जल्दी नहीं हो सकती। तो इसीलिए वो भी उनको पता है कि उनको किस तरीके से अपने बच्चों को निखार के अपने पास लाना है, और उन्होंने मेरे साथ वही किया। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मेरी अपनी जिंदगी है। कर्म करती गई, कर्म काटते भी गए, कर्म अच्छी करती गई, रिवॉर्ड भी देते गए। मैं सोचती थी और कभी कभी मैं सोचती थी और वो हो जाता था, और मैं सोचती थी ब्रह्मांड ने मेरी सुन ली। वो ब्रह्मांड नहीं, वो मेरे परमपिता सुन रहे थे, वो मेरे गुरुजी सुन रहे थे, वो मेरे वो मेरे महाशिव सुन रहे थे और वही कर रहे थे, हर रूप में आके कर रहे थे, कण कण में तो वही थे, तो वो कर भी रहे थे काम। कभी कभी हम सोचते हैं कि ये ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए था, और वो हो जाता है। हमें एहसास नहीं होता कि हमने तो ये डिजायर या ये ड्रीम ये सोचा था, ये थॉट था मेरे मन में, उस थॉट से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, ऐसा इंटेंशन अगर मन में रख के हम कुछ भी ड्रीम करते हैं, कोई काम करते हैं, कुछ सोचते हैं कि ये हाईएस्ट गुड ऑफ ऑल के लिए हो, सबका भला हो, इसमें किसी को दुख ना पहुंचे, किसी को हर्ट ना हो, किसी का बुरा ना हो, मैं जो भी कर रही हूं उससे अच्छा हो और मेरी इंटेंशन प्योर है, अच्छी है, तो वो होके रहेगा। और वो ये परम पिता, वो गुरुजी करवा के रहते हैं। और जब वो हो जाता है, ऑल ऑफ अ सडन हम सोचते हैं अरे मैंने तो ये सोचा था, ये हो भी गया। So it is something like that. तो संगत जी, मैं इस सत्संग इस सत्संग के माध्यम से सिर्फ यही शेयर करना चाहती हूँ कि अगर कोई चीज होने में देर हो रही है या अगर आप देर से गुरुजी से जुड़े हो तो अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानो कि वो आपको आपके पैदा होने से ही देख रहे थे, वो प्रिपेयर कर रहे थे, हर पल आपके साथ थे, आपको प्रिपेयर कर रहे थे और फिर उन्होंने आपको तैयार करके अपने पास लाके खड़ा किया। आप बहुत ब्लेस्ड हो, हम सब ब्लेस्ड हैं। जो पहले जुड़े, जो बाद में जुड़े, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता टाइमलाइन का। हर चीज के होने का एक वक्त होता है और वो वक्त वो परमपिता, वो महाशिव डिसाइड करते हैं, वो हमारे प्यारे प्यारे गुरुजी डिसाइड करते हैं।
उनकी blessings के बगैर कुछ नहीं होता और जब वो डिसाइड करते हैं तभी वो होता, और जब वो होता है तो उससे सुखद और कुछ नहीं होता। वो सबसे अच्छा होता है और वो सबसे बढ़िया होता है। और ये विश्वास हमेशा हमेशा अपने अंदर रखिए कि जो भी हो रहा है, जैसे भी हो रहा है, वो सिर्फ उनकी मर्जी से हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ उनकी मर्जी से हो रहा है। आप अच्छा कर्म करते रहिए, उनको हर चीज में शामिल करते रहिए, हर डिसीजन में शामिल करते रहिए, देखिएगा कभी गलत नहीं होगा। और वो हर वक्त आपको गाइड करते रहेंगे और हर वक्त अच्छा ही होगा। सही टाइम पे सही चीजें वो लाते हैं और वो करते हैं, तो कभी भी रेस्टलेस मत होना कि हो क्यों नहीं रहा है, क्योंकि उनके मर्जी के बगैर तो कुछ होगा नहीं, वो वक्त से ही होगा। गुरु को मानो, मांगो नहीं। वो तो गुरुजी भी यही कहते हैं, उनके वचन में भी यही कहा है कि गुरु को मानो, मांगो नहीं। मांगने की जरूरत ही नहीं है, मांग के उनको हम छोटा नहीं करें, क्योंकि वो तो परम पिता है, वो महाशिव है, उनको सब पता है, वो वो सबसे बड़े ज्ञानी है, वो सबसे सिद्ध पुरुष है, वो सदगुरु है, उनको सब पता है आपके बारे में। हम अज्ञानी है, हम सोचते हैं हमें कुछ, हम उनको ये नहीं पता, उनको ये बताना पड़ेगा, उनको सब पता है। खाली उनके सामने बैठ के उनका मंत्र जाप करिए, उनको याद कीजिए, उनसे प्यार कीजिए, उनको हर वक्त उनसे बात कीजिए, उनसे मांगिए मत, उनसे अपने माँ बाप से बात करने की तरह बात कीजिए, as if is a part of you, as if is a part of your family. उनसे बात कीजिए, उनको बताइए, उनको अपनी फीलिंग्स बताइए, अपने थॉट्स बताइए। उनको ये मत बोलिए कि मुझे गाड़ी दे दीजिए, मुझे घर, हाँ बोलिएगा तो वो वो भी दे देंगे, वो तो परमपिता है, महाशिव है, वो दे ही सकते हैं, उनके लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। पर वो मांग के उनको छोटा मत कीजिए, क्योंकि उन्होंने आपके लिए बहुत कुछ बड़ा सुनहरा लिख के रखा है और वो आपके सोच से बहुत बहुत ज्यादा आगे है जो उन्होंने सोच रखा। उनकी विजन बहुत बहुत दूरदर्शी है, वो बहुत दूर की सोच के रखे हैं आपके लिए और बहुत अच्छा। उनसे मांगिए मत, उनको मानिए, उनकी अरदास कीजिए, उनको प्रेयर कीजिए, उनकी चैंटिंग्स कीजिए, उनको उनका मंत्र जाप कीजिए, उनको मन से दिल से पूजिए, बुलाइए, अपने फैमिली मेंबर की तरह उनको रखिए और देखिए वो कितने अच्छे से आपको इस इस संसार में रखते हैं, कितना सुखी रखते हैं, कितना खुश रखते हैं और हमेशा आपको ब्लेस करेंगे। तो इस सत्संग से मैं यही मैसेज देना चाहती हूं कि आज जो कुछ भी हूं मैंने मांगा नहीं, उनको माना, उस परमपिता को तब जिस भी रूप में माना, मुझे पता था कि आपने पैदा किया है, आप लेके आए हो इस संसार में, तो आप ही देखोगे, चाहे आप माता के रूप में देखो, चाहे आप शिव के रूप में देखो, चाहे आप हनुमान जी के रूप में देखो, किसी के भी रूप में देखो, किसी गुरु के फॉर्म में आके हेल्प करो, जो भी करो आप ब्रह्मांड में, किसी एंजल आर्क एंजल जिसके रूप में आके आपको जो करना है आप करो, पर आपकी लाई हुई हूं इस संसार में, तो आप ही तो देखोगे। तो छोड़ दिया उसके भरोसे। कहते हैं गुरु भी तभी संभालेंगे ना जब आप छोड़ दोगे विश्वास से उनके ऊपर। अगर आप विश्वास ही नहीं रखोगे और खुद ही सब कुछ करने की कोशिश करोगे तो गुरु भी कहाँ आपको हेल्प कर पाएंगे। You have to give that permission, that that space, that freedom. उस सदगुरु को ये आपको देना पड़ेगा, गुरु को आपको ये देना पड़ेगा फ्रीडम कि हाँ आपके ऊपर ही मैंने सब छोड़ दिया, तभी तो वो लेके जाएंगे आपको हाथ पकड़ के। तो वो भी विजडम, वो भी थॉट लाना जरूरी है कि उनको मानो और उन पे सब कुछ छोड़ दो, अपना कर्म अच्छा रखो, उनकी, उनको याद करो, उनको अपने, अपने अंदर बसाओ, अपने, अपने अंदर, अपने सोल में उनको रखो कि मेरा सोल जो है वो गुरुजी, इतना प्यार करो उनके साथ और फिर देखो सब कुछ, सब कुछ सही होगा। उनकी blessings हमेशा आपके साथ होगी और वो किसी ना किसी फॉर्म में, रूप में आके आपको पक्का बता के जाएंगे क्या सही है क्या गलत है। पर वो समझने के लिए भी आपको वो इंटेलेक्ट और वो विजडम, वो, वो लेवल पे लेके जाना पड़ेगा, उस तरीके से गुरुजी से उस हाई वोल्टेज पे करेक्ट, कनेक्ट होके रखना पड़ेगा कि वो जब भी कोई इशारा करे आपको वो तुरंत समझ में आ जाए। तो संगत जी, इसी के साथ मैं अपने आज के सत्संग को विराम दूंगी। लख लख शुक्राना गुरुजी का, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी का। और मैं गुरुजी से यही अरदास करती हूँ कि, यही प्रे करती हूँ कि हर, हर किसी का वो भला करे, अपने हर संगत पे हमेशा अपनी blessings रखे, उनकी हर मनोकामना पूरी करे, उनको हर वक्त संभाले, उनके स्ट्रगल से उनको बाहर निकाले, अच्छी गाइडेंस देते रहें, उनके कर्म चंगे करते रहें और हमेशा हमेशा उनके साथ रहें। तो संगत जी, इस सत्संग का यहीं पे मैं विराम दूंगी और इसको विराम देने से पहले चलिए हम तीन बार गुरुजी के मंत्र का जाप कर लेते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी, जय गुरुजी। अनंतम अनंतम शुक्राना, बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी आपका, बहुत बहुत शुक्राना।